पहले चीज़ शेतान के शब्दों का इस्तमाल ना करें वरन परमेश्व के वच्चन का इस्तमाल करें दूसरी बात रॉंग प्रेयर्स ना करें वो प्रेयर करें जो परमेश्व चाते हैं जो परमेश्वन ने आपको दर्शन दिये जो वाइदे परमेश्वन ने आप से किये उनके अनुसार प्रातना करे गलत प्रातना करके आप चीजों के लिए शैद अपने जीवन में दुख उठा सकते हैं जैसे अब राम ने उठाया मैं आपको कहना चाहता हूं प्रियों कि आपको ये काम नहीं करना आपको तीसरी चीज़ करना है डिकलेर करना है जो आप है हालिलुया जैसा परमिश्व ने आपको बनाया है जैसा परमिश्व ने ताकत आपको दी है आपको वैसा अपने जीवन को तयार करना है